नमस्कार मेराज कमल और आप देख रहे हैं मिडिया दर्शाग यो तो बिहार पुलीस हमेशा सुर्खियों में बनी रहती है कभी बिहार पुलीस का आपस में लडाई का वीडियो एरल होता है तो कभी ट्रक ड्राइवरों से पैसा वसुलते हैं तो कभी लचार वेवस लोगों पर लाठिया वर्शाते हैं लेकिन इस बार नितीश कुमार के नलंदा से एक वीडियो एरल हो रहा है ये वीडियो देखकर आप भी हैरान हो जाईएगा दो पुलीस कर्मी बीच सड़क पर खुद में फाइटा फाइटी तक कर रहे हैं सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए तो आपने इस वीडियो में देखा कैसे दो पुलीस कर्मी आपस में लड़ाई कर रहे हैं दरसल पूरा मामला क्या है हम आपको विस्तार से बताते हैं दरसल मामला है नलंदा का, ये वही नलंदा जहां से नितीश कुमाराते हैं, नितीश के ग्रिह जिला नलंदा का मामला है, जहां सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वारल हो रहा है, वीडियो में आप साब तर पर देख सकते हैं कि दो पुलीस कर्मी कैसे लडाई कर रह कोई वीडियो तक बना रहा है तो कोई कहे रहा है कि हड़ जाओरे मत लड़ो सस्पेंड हो जाओगे हाला कि बोई दोनों इसके बाद भी बाज नहीं आते हैं यह वीडियो रहुई थाना शेत्र के सुहसराय रेलवे हल्ट के पास का है जहां डायल 112 की गारी पर तैनाद दो सिपाही आपस में भीर गया और एक दुसरे के साथ मारपिट और धक्का मुकी की इस नजारे को देखे सडक से बुजर रहे लोगों की भीर लग गई और रहगीरों के हस्तचेप के बाद मामला शान्त हुआ इसी दोरान वहां मवजूद किसी सक्स ने पूरे घटना करम के वीडियो बना लिया और उसे सोशल मीडिया पर सेयर कर दिया जो तेजी से वाइरल हो रहा है हलांकि मीडिया दर्सन इस वीडियो की पुष्टी नहीं करता है आपको बता दे कि वाइरल वीडियो पर नलंदा की एसपी ने संग्यान लिया और फिलहाल दोनों सिपाहियों को लाइन हाजिर कर दिया गया है मुस्ताइज हो जाएए अप राधियों को दोड़ाएए नहीं तो हम आपको दोड़ाएंगे और देखिए होता क्या है कि विहार पुलिस के जवान आपस में भीर जाते हैं अब जब रख्षक ये भख्षक बन जाएगा तो फिर आम जनता का क्या हो फिलाल इस विडियो की पुष्टी मीडियादर सर नहीं करता है लेकिन इस प्रकार से विडियो वायरल हो रहा है ये काफी दुखत है ये विडियो कहीं और से नहीं बल्कि इनितिस का गढ़ नलंदा का बताया जा रहा है जहां बीच सड़क पर दो पुलिस कर्मी आपस पे भीड जा रहा है कहा तो ये भी जा रहा है कि दोनों पुलिस कर्मी ट्रक वालों से पैसा वसुनने के लिए भीडे थे हालांकि इस वात की कुछटी हम नहीं करते हैं लेकि सोशल मीडिया पर इस परकार की खबरे भी फैलाई जाए रही है हालांकि मामला जो है वो एस पी के संग्यान में आ चुका है एस पी ने दोनों को लाइन हाजिर करें कारवाई शुरू कर दी है आगे क्या कुछ होता है हम आपको पलपल की अप्डेट देते रहेंगे फिलाल बने रहें मीडिया दर्शन के साथ अगर ये खबर आप यूटूब पर देख रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करें अगर ये खबर आप फेस्बूक पर देख रहें तो पेस को लाइक करें वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद